नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर टारगेट CG S I और इसी कड़ी में आपका ये रीजनिंग का लेक्चर नंबर 9 होने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे कि क्या कुछ खास रहने वाला है आज के सेशन में। तो आज के यदि मैं सेशन की बात करूं तो यहाँ पर हम लोग सिटिंग अरेंजमेंट और पजल पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। यदि मैं बात करूं इन दोनों ही टॉपिक्स की तो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से ये दोनों ही टॉपिक काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। और अगर आपको याद हो तो इससे पहले के सेशन की अगर मैं बात करूं सेशन नंबर 7 की, तो वहां पर हम लोगों ने ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड कॉन्सेप्ट्स की चर्चा करी, जहां पे मैंने आपको बताया कि ऑर्डर एंड रैंकिंग के साथ साथ हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड जो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसको भी हम लोग यहाँ पर डेवलप करते हुए चल रहे हैं। यानी कि अगर मैं बात करूं आज के सेशन की तो आज के सेशन में हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ पर अप्रोच के बारे में हम लोग जरूर चर्चा करेंगे, जो कि आपका काफी महत्वपूर्ण हो जाता है जब हम लोग प्रश्नों को बना रहे होते हैं। यानी कि अगर हम बात करें सिटिंग अरेंजमेंट या फिर पजल के प्रश्नों की, तो यहाँ पर हमें अप्रोच किस प्रकार से करना चाहिए प्रश्नों के लिए, हमें किन किन महत्वपूर्ण तथ्यों पर ध्यान देना है, इन सभी के बारे में हम लोग यहाँ पर व्यापक रूप से चर्चा करते हुए चलेंगे, लेकिन प्रश्नों के साथ साथ। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज के यदि मैं सेशन की बात करूं तो बिल्कुल आसान से प्रश्न के साथ में हम लोग यहाँ पर शुरुआत कर रहे हैं। जानेंगे किन महत्वपूर्ण तथ्यों पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता होती है जब हम क्या करते हैं, सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चंस बना रहे होते हैं। तो सबसे पहली महत्वपूर्ण बात यह कि आपको लैंग्वेज पर बेहतर कमांड होनी चाहिए, यानी कि किसी भी दिए गए इंफॉर्मेशन को आपको यहाँ पर बेहतर तरीके से समझना है, एक्चुअल में सेंटेंस में कहना क्या चाह रहा है या दी गई इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है। यदि एक भाषा में आपको समझ में नहीं आता तो आप क्या कर सकते हैं, दूसरी भाषा की सहायता ले सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बार बार बताया कि प्रयास करिए, कोशिश ये करिए कि आपको दोनों ही भाषाओं में एटलीस्ट जो सब्जेक्ट की समझ है वो बेहतर तरीके से हो। जैसे कि कई बार क्या होता है, हम किसी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज में दी गई इंफॉर्मेशन को बेहतर तरीके से नहीं समझ पाते, तो उस केस में हमें क्या करना होता है कि दूसरी लैंग्वेज की हेल्प से हम उस बात को समझ सकते हैं और आसानी से स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो पहली महत्वपूर्ण बात क्या हो गई कि हमें यहाँ पर भाषा की बेहतर समझ होनी चाहिए कि किस यहाँ पर दी गई इंफॉर्मेशन का क्या अर्थ है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात की अगर मैं बात करूं तो हमें ध्यान देना होता है पॉसिबल स्ट्रक्चर्स पे, यानी कि किसी भी गिवन इंफॉर्मेशन के लिए अगर यहाँ पर दो तरीके से स्ट्रक्चर बन रहे हैं, तीन तरीके से स्ट्रक्चर बन रहे हैं, तो हमें तीनों स्ट्रक्चर्स को यहाँ पर कंसीडर करते हुए चलना है। इसके अलावा अगर मैं तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात करूं तो जो आपका स्ट्रक्चर है वहां पर यदि आपकी कोई इंफॉर्मेशन फिक्स नहीं हो रही है तो उस केस में क्या करेंगे, आप उसे as an information note down करके लिख लेंगे, जिससे आपको बार बार पैराग्राफ पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। तो बेसिकली हम इन्हीं तीन बातों का ध्यान देंगे और इन्हीं तीन बातों को यूटिलाइज करते हुए, यानी कि इन्हीं अप्रोच को हम फॉलो करते हुए किसी भी प्रश्न को आसानी से कैसे बनाया जा सकता है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर दिए गए अरेंजमेंट की, तो बेसिकली आपके जो अरेंजमेंट होते हैं वो तीन प्रकार के आपको देखने को मिलते हैं। एक मिलता है आपको सर्कुलर अरेंजमेंट, दूसरे की अगर मैं बात करूं तो आपको देखने को मिलेगा लीनियर अरेंजमेंट, और यदि मैं तीसरे की बात करूं तो फ्लोर पर बेस्ड आपको अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। तो बेसिकली जब हम सिटिंग अरेंजमेंट की बात करते हैं तो यही आपको तीन प्रकार के अरेंजमेंट्स देखने को मिलते हैं। यदि मैं दी गई यहाँ पर जानकारी की बात करूं तो यहाँ पर बोला गया है five friends A B C D and E are sitting around a circular table facing the centre. तो यहाँ से आप जान सकते हैं कि जो आपका दिया गया अरेंजमेंट है वो एक सर्कुलर अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन है। क्लियर? तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, जैसे कि पांच मित्र हैं तो सबसे मैं, पहले मैंने कहा कि हमें एक स्ट्रक्चर बनाना होगा और साथ ही साथ एक पॉसिबल स्ट्रक्चर हम लेकर के चलेंगे। और आगे दिया गया कि सभी कहाँ देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं, तो इस प्रकार से हम स्ट्रक्चर को बना लेंगे। आगे की अगर हम बात करें तो बार बार आपको ये बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे जैसे आप प्रश्नों का अभ्यास करते चले जाते हैं वैसे वैसे आप यहाँ पर अरेंजमेंट को समझ पाएंगे कि यहाँ पर कब केंद्र की ओर देख रहे हैं तो किस प्रकार से हमें मूवमेंट करना है। कहने का अर्थ यह है कि जब यहाँ पर सभी व्यक्ति क्या कर रहे होंगे, केंद्र की ओर देख रहे होंगे, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं लेफ्ट की तो लेफ्ट का मतलब हो जाएगा यहाँ पर आपका क्लॉकवाइज, और जब हम बात करेंगे राइट की तो राइट का मतलब हो जाएगा यहाँ पर आपका एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट। क्लियर? यानी कि जब कभी व्यक्ति की पोजीशन राइट के राइट में दी गई होगी तो आप क्या करेंगे, आपका जो मूवमेंट होगा वो कैसे होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। और जब कभी किसी व्यक्ति के रेस्पेक्ट में दूसरा व्यक्ति उसके बाईं ओर बैठा होगा तो आपका जो मूवमेंट होगा वो किधर होगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। क्लियर? तो ये कुछ बेसिक बातें, ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हमें जानना आवश्यक है जब हम प्रश्नों को हल कर रहे होते हैं। दी गई जानकारी की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है D is sitting to the immediate left of A, यानी कि जो डी है वो कहां बैठा है, ए के तत्काल बाईं ओर बैठा है। इट मींस अगर हम बात करें ए की तो यहां पर अगर हम ए को बनाते हैं तो ए के तत्काल बाईं ओर कौन बैठा हमें दिखाई देगा, डी दिखाई देगा। तो इस प्रकार से हम स्ट्रक्चर बना लेंगे। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है C is sitting to the immediate right of B. C कहां बैठा है, बी के इमीडिएट राइट में बैठा है। तो यहाँ पर दोनों में ही मल्टीपल पॉसिबिलिटीज बनेंगी, इसलिए हम क्या करेंगे, इस गिवन इंफॉर्मेशन को हम नोट डाउन करके लिख लेंगे। यानी कि सी की अगर हम बात करें तो बी के तत्काल दाईं ओर बैठा है, यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमारा मूवमेंट होगा और कहां होंगे, दोनों पड़ोसी होंगे। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला है B is not sitting adjacent to A, यानी कि बी की अगर हम बात करें तो बी जो है वो ए का पड़ोसी नहीं है। इट मींस बी के लिए यहाँ पर भी दो स्थान बचते हैं और यहाँ पर भी दो स्थान बचते हैं। अब पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाने का बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई देगा। एक में हम बी को यहाँ पर बना लेंगे, एक में बी को हम यहाँ पर बना लेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं तो बोला गया था बी के तत्काल दाहिनी ओर कौन बैठा है, सी बैठा है। तो अगर हम बी को यहाँ पे रखते हैं तो इसके तत्काल दाहिनी ओर पोजीशन खाली नहीं है। इट मीन्स ये वाली पॉसिबिलिटी हो जाएगी कैंसिल और यहाँ पर हम बना पाएंगे किसको, सी को।
अब अगर हम बात करें बचे हुए बंदे की, तो बचा हुआ यहाँ पर आप, आपका एक ही पर्सन है, वो कौन हो जाएगा, ई हो जाएगा। इस प्रकार से आपका स्ट्रक्चर बन करके पूरा क्या है, तैयार है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर पूछे गए प्रश्न की, तो प्रश्न में पूछा जा रहा है who is sitting second to the right of D, यानी कि डी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं पहले नंबर पे मिलेगा ए और दूसरे नंबर पे मिलेगा ई, यानी कि अगर हम उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो एमपी पुलिस एसआई 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, तो सेम अप्रोच को हम लोग यहां पर भी फॉलो करने वाले हैं। बात करें यदि हम यहाँ पर दी गई जानकारी की, तो बोला गया है P Q R S and T are doctors working in a hospital with their cubicles in a row. It means अगर हम बात करें प्रश्न की तो ये आपका लीनियर अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर जो डॉक्टर्स का कैबिन है वो एक पंक्ति में है, और अगर हम बात करें यहाँ पे नंबर ऑफ डॉक्टर्स की तो कितने हैं, पांच। क्लियर। बात करेंगे हम दी गई जानकारी की, तो बोला जा रहा है S and T are not side by side, यानी कि आप कह सकते हैं एस और टी यहाँ पर पड़ोसी नहीं है या इनके जो आपके कैबिन्स हैं वो अगल बगल नहीं है। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है T is at the left end, यानी कि टी जो है वो आपका कहां है, एक्सट्रीम लेफ्ट पर है, यानी कि टी का जो कैबिन है वो एक्सट्रीम लेफ्ट में है। इट मींस कि टी के राइट में यहाँ पर आपको चार कैबिन्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ जो कैबिन्स हैं वो कितने हैं, पांच। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है P's cabin next to Q's and R's cabin is next to S, यानी कि अगर हम बात करें पी का जो कैबिन है वो क्यू के नेक्स्ट में है, और अगर हम बात करें यहाँ पर आर का जो कैबिन है वो कहाँ है, एस के नेक्स्ट में है। तो ध्यान दीजिए पी की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट में क्यू है, इसको दो प्रकार से हम बना सकते हैं, और आर की अगर हम बात करें तो एस के नेक्स्ट में, इसको भी हम दो प्रकार से बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको डायरेक्शन नहीं दिया हुआ है कि टूवर्ड्स राइट में या टूवर्ड्स लेफ्ट में, यानी कि नेक्स्ट का मतलब आपका लेफ्ट भी हो सकता है, नेक्स्ट का मतलब आपका राइट भी हो सकता है। इन जनरल अगर हम बात करें, जब हम लीनियर अरेंजमेंट की बात करते हैं तो नेक्स्ट को हम राइट ही कंसीडर करके चलते हैं, लेकिन मैंने कहा कि पॉसिबल स्ट्रक्चर भी हमें बनाते हुए चलना है। क्लियर। तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर दो तरह से। बात करेंगे आगे की दी गई जानकारी की, तो बोला जा रहा है P is to the right of Q, P जो है वो क्यू के राइट में, इट मींस ये वाली कंडीशन हो जाएगी आपकी कैंसिल। पी ना केवल क्यू के राइट में है लेकिन टी के भी राइट में, तो हमें पता है कि टी आपका एक्सट्रीम लेफ्ट में है। इट मींस जो बचे हुए मेंबर्स हैं, यानी कि अगर हम बात करें चार मेंबर्स की, तो उन सभी का जो कैबिन है वो कहाँ हो जाएगा, टी के राइट में ही हो जाएगा। इट मींस कि टी के दाईं ओर ही देखने को हमें मिलेगा। क्लियर। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है there is at least one person between S and Q, यानी कि अगर हम बात करें एस और क्यू के बीच में तो एटलीस्ट एक बंदा होगा आपका। ये दो प्रकार से हो सकता है, एक इस प्रकार से और एक इस प्रकार से। क्लियर? सारी जानकारी को हमने क्या किया है, इंफॉर्मेशन के तौर पर नोट करके लिख लिया है, यानी कि अब हमें बार बार पैराग्राफ पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्लियर? सीधे सीधे हम क्या करेंगे, इसे स्ट्रक्चर में फिक्स करेंगे। साथ ही साथ मैंने कहा पॉसिबल स्ट्रक्चर भी हम लोग बनाते हुए चलेंगे यदि कोई पॉसिबिलिटी बनती है तो। और यहाँ पर आपको पॉसिबिलिटी बनती हुई दिखाई देगी, जैसा कि बोला गया है there is at least one person. तो मैंने कहा भाषा पर भी आपको विशेष ध्यान देना होता है। एटलीस्ट वन की यदि हम बात करें तो कम से कम एक होना चाहिए, लेकिन एक से ज्यादा भी हो सकता है। क्लियर? तो अगर हम बात करें तो इस स्ट्रक्चर को हम किस प्रकार से बना सकते हैं। एस तो यहाँ डेफिनेटली नहीं आएगा। क्लियर? अगर हम बात करें एस की, तो एस को अगर हम यहाँ पे रख लें और आर को यदि हम यहाँ पर रख लें, क्लियर, तो बोला गया था एस और क्यू के बीच में क्या हो जाएगा, कम से कम एक पर्सन आएंगे। लेकिन अगर हम बात करें क्यू को हम यहाँ बैठा नहीं सकते, क्यों? क्योंकि जो आपका पी है वो क्यू के राइट में, इट मीन्स ये पॉसिबिलिटी हो जाएगी कैंसिल। अब हम बात करते हैं दूसरी पॉसिबिलिटी की। दूसरी पॉसिबिलिटी यदि मैं बात करूं तो यहां पर हम क्यू को बना सकते हैं, यहां पर हम किसको बना सकते हैं, पी को बना सकते हैं। यहां पर क्यू और पी के बीच में कितने बंदे हैं, एक बंदे हैं, तो यहां पर कौन हो जाएगा आपका, एस हो जाएगा। और यहां पर अगर हम बात करें तो कौन हो जाएगा, आर हो जाएगा। क्लियर? यानी कि आप देख सकते हैं कि जो आपको जानकारी दी गई थी सारी की सारी जानकारी यहाँ पर क्या हो रही है आपकी, फॉलो हो रही, सारी की सारी कंडीशन आपकी क्या हो रही, सेटिस्फाई हो रही है। यानी कि क्यू और पी की अगर हम बात करें तो क्यू और पी के पी जो है वो आपका क्यू और टी दोनों के राइट में है, क्यू और एस के बीच में एक पर्सन बैठा हुआ है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका एस और आर क्या है, एक दूसरे के पड़ोसी है। या अगर हम बात करें एस और आर की तो क्या कह सकते हैं आप, S is next to the R या फिर R is next to the S. लेकिन जब आप इस प्रकार से स्ट्रक्चर बनाते हैं और हम बात करें यदि दिए गए विकल्पों की, तो प्रश्न में आपसे पूछा है the position of S is, यानी कि एस की जो पोजीशन है वो क्या है। तो बोला जा रहा है एक्सट्रीम लेफ्ट, तो हमें पता है एक्सट्रीम लेफ्ट आपका कौन बैठा हुआ है, टी बैठा है, यानी कि सबसे बाईं ओर कौन बैठा हुआ है, टी बैठा हुआ है। Second from the left, left end से सेकंड पे आओगे तो दूसरे नंबर पर आपको क्यू देखने को मिल रहा है। तीसरे अगर हम विकल्प की बात करें तो fourth from the right end, यानी कि राइट से आओगे तो चौथा, एक दो तीन चार, तो आपको क्यू दिखाई दे रहा है। और एक्सट्रीम राइट की अगर हम बात करें तो आपको आर दिखाई दे रहा है। अब आप कहेंगे कि प्रश्न ही हमें गलत दे दिया गया है। क्लियर? यानी कि आप कहेंगे प्रश्न ही गलत दे दिया गया है, जबकि सारी की सारी कंडीशंस आपकी यहाँ पर सेटिस्फाई हो रही हैं। तो मैंने कहा भाषा पर विशेष ध्यान देना है। यहां पर बोला गया है एटलीस्ट, ध्यान दीजिए एटलीस्ट, यानी कि क्यू और एस के बीच में कम से कम एक बंदा बैठा है, यानी कि इसी स्ट्रक्चर को हम इस प्रकार से भी बना सकते थे। क्लियर? यानी कि यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक्सट्रीम राइट की अगर हम बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। और इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि आपको पॉसिबिलिटीज पर विशेष ध्यान देना है। क्लियर? साथ ही साथ विकल्पों का चयन भी आपको बहुत सावधानी पूर्वक करना है। इट मीन्स कि अगर मैं बात करूं यहां पर आपको एक विकल्प दे दिया जाता सी एन डी, यानी कि निर्धारित नहीं किया जा सकता, तो आप देख सकते हैं इसके लिए यहां पर दो पोजीशंस बनती हुई हमें दिखाई दे रही है। या इसके अलावा अगर मैं विकल्प की बात करूं डेटा इनएडिक्वेट, यानी कि आंकड़े अपर्याप्त, तो आप उस विकल्प के साथ में जा सकते थे।
या अगर मैं बात करूं आइदर और करके, either second from the right end और एक्सट्रीम राइट, यानी कि या तो दाएं से दूसरा या तो सबसे दाहिनी ओर या दाहिने छोर पर, तो आप आइदर और के साथ में जा सकते थे। इसलिए मैंने कहा कि आपको क्या करना है, विकल्पों के चयन पर और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो पॉसिबिलिटीज पर भी विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। क्लियर। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ये भी आपका उत्तराखंड पीएससी प्रीलिम्स 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। अप्रोच हमारा सेम होने वाला है। बात करें अगर हम यहाँ पर बोला जा रहा है six person P Q R S T and U are sitting in a circle facing one another front to front. तो मैंने कहा भाषा पर आपकी बेहतर कमांड होनी चाहिए। अभी तक आपको यही जानकारी इस प्रकार से देखने को मिल रही थी फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर, लेकिन यहाँ पर अभी आपको देखने को मिल रहा है facing one another front to front. It means अगर हम बात करें सर्कुलर अरेंजमेंट में जब व्यक्ति बैठे हैं और एक दूसरे की ओर देख रहे हैं, इट मीन्स सभी का मुख कहाँ होगा, केंद्र की ओर ही होगा। ठीक है, तो सेम जानकारी के लिए यहाँ पर आपको भाषा थोड़ी सी घुमा करके देखने को मिल रही, तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर। बात करें यदि हम यहाँ पर अप्रोच की, तो हमें फिर से क्या करना है, इस प्रकार से दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना लेने हैं। बात करेंगे हम दी गई जानकारी की, तो बोला जा रहा है यहाँ पर P is sitting in front of Q, यानी कि P और Q क्या है, एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं। तो यहाँ पर अगर हमने P को बनाया तो यहाँ पर हमने Q को बना लिया, इन द सेम वे यहाँ पर हमने P को बनाया तो यहाँ पर हमने Q को बना लिया। क्लियर। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है Q is sitting to the immediate right of T and immediate left of R। Q की अगर हम बात करें तो Q कहां बैठा है, इमीडिएट राइट ऑफ T, यानी कि T कहां हो जाएगा, इसके इमीडिएट लेफ्ट में हो जाएगा। और R कहां बैठा है, Q is sitting to the immediate right of T and immediate left of R, यानी कि अगर Q R के लेफ्ट में है तो R कहां हो जाएगा, Q के इमीडिएट राइट में हो जाएगा। क्लियर। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है P is to the left of U, P जो है वो U के कहां है, लेफ्ट में है। अगर हम बात करें U की तो U हो जाएगा आपका यहाँ पर, यानी कि अगर हम बात करें फेसिंग टुवर्ड्स द सेंटर है तो P आपको यहाँ पर U के लेफ्ट में देखने को मिल रहा है। और यदि मैं बचे हुए मेंबर की बात करूं तो ये हो जाएगा S। इस प्रकार से आपका अरेंजमेंट बनकर के क्या है, तैयार है। बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की, who is sitting opposite to S, S के अपोजिट में कौन बैठा है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि टी। क्लियर। तो आसान सा प्रश्न था, आसानी से आप यहाँ पर सेम अप्रोच को फॉलो करते हुए क्वेश्चन को बना सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यूपी जेल पुलिस 2021 यानी कि लेटेस्ट एग्जाम में आपको यहां पर पूछा गया प्रश्न देखने को मिल रहा है। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो यहां पर बोला जा रहा है mister Bajaj, mister Desai, mister Khan, mister Parmar and mister Chopra live in a 5 storey building. It means ये जो आपका अरेंजमेंट है ये आपका कैसा अरेंजमेंट है, ये आपका फ्लोर पर बेस्ड अरेंजमेंट है। क्लियर। आगे की अगर मैं जानकारी की बात करूं तो बोल रहा है each of them on different, यानी कि यहाँ पर 5 स्टोरी बिल्डिंग में रहते हैं और प्रत्येक यानी हम फ्लोर की बात करें तो एक व्यक्ति यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
The bottom most floor is numbered as floor one, यानी कि जो सबसे निचला तल है उसे हम एक बोल रहे हैं, फिर उसके ऊपर वाले को दो, फिर तीन, फिर चार और सबसे ऊपरी तल को हम क्या बोल रहे हैं, पांच। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है Mister Desai lives on a floor above Mister Khan से, यानी कि अगर हम बात करें मिस्टर देसाई की तो ये हो गए मिस्टर खान और मिस्टर देसाई इनसे किसी ऊपर वाले एक तल पर रहते हैं। ध्यान दीजिए जस्ट अबव रहते हैं ऐसा जरूरी नहीं, क्योंकि यहाँ पर इमीडिएट वर्ड का यूज नहीं किया गया है। क्लियर। बोला गया है Mister Desai lives on a floor above Mister Khan floor but below Mister Bajaj floor, यानी कि मिस्टर देसाई हो जाएंगे खान वाले फ्लोर से ऊपर और मिस्टर बजाज वाले फ्लोर से नीचे। क्लियर। तो मिस्टर खान के किसी एक फ्लोर ऊपर में रहते हैं और लेकिन मिस्टर बजाज से नीचे वाले फ्लोर में रहते हैं। अब इनके बीच में व्यक्ति हो सकते हैं, जैसा कि इमीडिएट अबव नहीं बोला गया है। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है there is a gap of two floors between Mister Khan and Mister Parmar, यानी कि अगर हम बात करें मिस्टर खान की तो मिस्टर खान और मिस्टर परमार के बीच में दो फ्लोर्स का गैप है और ये गैप ऐसा है कि जरूरी नहीं कि मिस्टर परमार मिस्टर खान से ऊपर वाले फ्लोर में रहते हो, इट मींस कि मिस्टर परमार मिस्टर खान से नीचे वाले फ्लोर में भी देखने को मिल सकते हैं। क्लियर। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है Mister Khan lives immediately above Mister Chopra, यानी कि मिस्टर खान की अगर हम बात करें तो मिस्टर खान मिस्टर चोपड़ा के जस्ट अबव वाले फ्लोर पे रहते हैं। क्लियर। अब इस अगर हम अरेंजमेंट की बात करें तो मिस्टर खान और मिस्टर परमार के बीच में यदि दो फ्लोर है और टोटल यहाँ पर पांच फ्लोर है तो हमारे पास मिस्टर परमार के लिए एक ही जगह बची हुई है, कौन सी, टॉप मोस्ट फ्लोर। ये हो जाएंगे मिस्टर परमार, ये हो जाएंगे आपके मिस्टर बजाज, ये हो जाएंगे आपके मिस्टर देसाई और ये हो जाएंगे आपके मिस्टर खान और सबसे नीचे वाले में आपको मिलेंगे मिस्टर चोपड़ा। क्लियर। इस प्रकार हमारा अरेंजमेंट बनकर के तैयार है बिल्कुल आसानी के साथ। तो अगर हम बात करें यहाँ पर पूछे गए प्रश्न की तो प्रश्न पूछा जा रहा है Mister Chopra lives on the floor number, यानी कि मिस्टर चोपड़ा की अगर हम बात करें तो मिस्टर चोपड़ा जो है वो आपके फ्लोर नंबर वन पर रहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट यदि हम यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो इस बार आपको आठ व्यक्तियों के अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पर बात करें तो बोला जा रहा है M N O P Q R S T are sitting around a circular table for a meeting facing centre. Clear, यानी कि आठ व्यक्ति हैं तो फिर से हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर बना लेंगे आठ व्यक्तियों के लिए, दो चार छह और आठ। यहाँ पर एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बना लेंगे, दो चार छह और आठ। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है M is second to the right of S, यानी कि एम की अगर हम बात करें तो एस के दाहिनी ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि अगर हम बात करें ये एस हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एम, यहाँ पर अगर एस हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका एम। आगे की अगर हम बात करें, बोला जा रहा है who is third to the right of N. Who किसके लिए आया? एस के लिए आया। एस कहाँ बैठा है? एन के दाहिनी ओर तीसरे स्थान पर। इट मींस एन कहाँ बैठा होगा? एस के बाईं ओर तीसरे स्थान पर, यानी कि एक दो तीन, ये हो जाएगा आपका कौन? एन। और यहाँ पर भी हम बना लेंगे किसको? एन को। क्लियर। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है P second to the left of R. P कहाँ है? आर के सेकंड टू द लेफ्ट में है, यानी कि यहां पर अगर हमें नहीं समझ में आ रहा तो हम क्या करेंगे, इसको as an information note down करके लिख लेंगे, P second to the left of R. Who sits between S and M. Who किसके लिए आया? आर के लिए आया। तो आर कहाँ बैठा है? एस और एम के बीच में बैठा है, तो ये हो जाएगा आपका आर। और अगर हम बात करें पी की, तो पी कहाँ है? Second to the left of R है। इट मींस पी के लिए पोजीशन आपकी ये वाली क्या हो जाएगी? फिक्स हो जाएगी। क्लियर। आगे की यदि हम जानकारी की बात करें तो बोला जा रहा है O is not a neighbour of N और क्यू। ओ जो है वो एन और क्यू का पड़ोसी नहीं है, यानी कि ओ को हम यहां नहीं बैठा सकते, यहां नहीं बैठा सकते। इट मींस यहां पर डेफिनेटली कौन हो जाएगा? ओ हो जाएगा। और यदि हम बात करें क्यू की, तो हमें पता है क्यू को भी हम यहाँ नहीं बैठा सकते। क्यों? क्योंकि ओ क्यू का पड़ोसी नहीं। इट मींस क्यू की अगर हम बात करें तो क्यू की पोजीशन भी हो गई फिक्स। और जो आपका एक बचा हुआ व्यक्ति है वो कौन हो जाएगा? टी हो जाएगा। तो टी को हम यहाँ पर बैठा लेंगे। इस प्रकार से आपका अरेंजमेंट क्या है बन करके तैयार है। अब यहाँ पर आप पूछे जाने वाले किसी भी प्रश्न का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। बात करें यदि हम प्रश्न की, तो पूछा जा रहा है which of the following is the correct position of Q, यानी कि क्यू की पोजीशन यहाँ पर किस विकल्प में आपको सही सही देखने को मिल रही है। तो क्यू की यदि हम पोजीशन की बात करें तो बोला जा रहा है second to the right of N, यानी कि एन के दाहिनी ओर दूसरे स्थान पर। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एन के दाहिनी ओर दूसरे स्थान पर कौन है? पी है। अगले विकल्प की अगर मैं बात करूं तो to the immediate right of N, यानी कि एन के तत्काल दाईं ओर, तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अन्य दो विकल्पों की अगर हम बात करें to the immediate right of P, तो पी के इमीडिएट राइट में एस बैठा है। आगे की अगर हम बात करें to the immediate left of N, जो कि आपको यहाँ पर टी देखने को मिल रहा है। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका जो है वो थोड़ा सा लेंदी था और लेंदी होने के कारण से यहाँ पर आपको दो अलग अलग पेजेस पर अलग अलग भाषाओं में यहाँ पर प्रश्न देखने को मिल रहा है। तो मैं चाहूंगा कि इस बार हम प्रश्न को हिंदी में हल करें और जो भी विद्यार्थी इंग्लिश में प्रश्न को नोट डाउन करना चाहते हैं वो इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लें। मैं यहाँ पर बोर्ड से थोड़ा हट जा रहा हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं। प्रश्न को हम लोग हिंदी में सॉल्व करेंगे। चलिए, तो यदि मैं बात करूं प्रश्न की, तो यहां पर बोला जा रहा है आठ व्यक्ति A B C D P Q R और एस एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठे हैं। मेज की ओर उन्मुख व्यक्तियों की संख्या केंद्र से बाहर की ओर उन्मुख व्यक्तियों से अधिक है, यानी कि अगर हम बात करें फेसिंग इनसाइड, वाले क्या है, ग्रेटर देन आउटसाइड। क्लियर। व्यक्ति हैं आठ और इस बार यहाँ पर हमें कुछ व्यक्ति क्या है केंद्र की ओर देख रहे हैं और कुछ व्यक्ति केंद्र के विपरीत दिशा की ओर देख रहे हैं, यानी कि अरेंजमेंट में हमें थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। बात करें यदि हम प्रश्न की तो बोला जा रहा है दो व्यक्ति P और Q के बीच बैठे हैं, यानी कि अगर हम बात करें P की तो P और Q के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, तो एक तो इस प्रकार से बन जाएगा और दूसरी पॉसिबिलिटी की बात करें तो इस प्रकार से देखने को मिलेगा। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है ए के ए जो है वो आपका सी के विपरीत बैठा है। ए की अगर हम बात करें तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, ए और सी कहाँ बैठे हैं, एक दूसरे के आमने सामने बैठे हुए हैं। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है एस ए के दाईं ओर तीसरे स्थान में है। एस की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है एस जो है वो आपका ए के दाहिनी ओर तीसरे स्थान में है। तो हम मान के चलते हैं यदि ए केंद्र की ओर देख रहा है तो दो व्यक्तियों को छोड़ करके आपको कौन देखने को मिलेगा, एस देखने को मिलेगा। अब क्योंकि हमें यहाँ पर एक्स की डायरेक्शन पता नहीं है इसलिए हम इसको क्या कर लेते हैं, सर्कल कर लेते हैं कि ये डायरेक्शन आपका फिक्स नहीं है, यानी कि अगर ये कहाँ देखेगा, अपोजिट टुवर्ड्स द सेंटर देखेगा तो एस फिर आपको इधर देखने को मिलेगा। ए के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फिर हम मूव ऑन करेंगे। आगे की अगर हम बात करें तो एस ए के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है और एस का मुख की अगर हम बात करें तो क्यू के समान दिशा में है, यानी कि अगर हम बात करें और ए का मुख यानी कि ए और क्यू की अगर हम बात करें तो ए और क्यू जो है वो दोनों कहाँ देख रहे हैं, सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं। अब क्योंकि ये इंफॉर्मेशन भी फिक्स नहीं है इसलिए हम यहाँ पर इसको सर्कल करके लिख ले रहे हैं, यानी कि केंद्र की ओर भी हो सकता है और केंद्र के विपरीत भी देखने को मिल सकता है। क्लियर। ए और आर दोनों मुख समान दिशा में, इट मींस हम कह सकते हैं ए और क्यू का मुख अगर समान दिशा में और आर का मुख एक ही समान दिशा में, यानी कि तीनों के मुख की अगर हम बात करें तो तीनों का मुख एक ही दिशा में हो जाएगा। आगे की अगर हम बात करें ए और आर का दोनों का मुख समान दिशा में, आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है आर क्यू के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। तो अगर हम क्यू के दाईं ओर तीसरे स्थान की बात करेंगे तो एक दो तीन यहाँ पर आपको क्यू आर के लिए जगह देखने को नहीं मिलेगी। इट मीन्स हम क्यू को यहाँ पर क्या करेंगे, फेसिंग इनसाइड करके बनाएंगे तो एक दो तीन ये हो जाएगा आपका कौन, आर। इस प्रकार आप देख सकते हैं आर क्यू के दाहिनी ओर तीसरे स्थान पर है। और यहाँ पर अगर हम बात करें इसको फेसिंग इनसाइड बनाते हैं तो तीसरे स्थान पर हमें जगह देखने को नहीं मिलती, यानी कि इस बार क्यू क्या करेगा, facing opposite towards the centre करेगा और एक दो तीन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कौन, आर। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं आर क्यू के दाहिनी ओर तीसरे स्थान में है। अब दी गई जानकारी को हमने क्या किया, अच्छा यहां पर एक, एक लाइन हमारी छूट गई थी, ये वाली।
डी सी के दाईं ओर तीसरे स्थान में, डी कहाँ है, सी के दाहिनी ओर तीसरे स्थान में, यानी कि सी की अगर हम बात करें, यदि सी कहाँ देख रहा है, केंद्र की ओर देख रहा है, तो एक दो और तीन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डी। तो बोला गया है डी सी के दाईं ओर तीसरे स्थान में है, जो केंद्र से बाहर की ओर उन्मुख नहीं है, यानी कि सी की अगर हम बात करें तो फेसिंग इनसाइड है, ये बात आपकी क्या हो गई, फिक्स। सी कहाँ देख रहा, फेसिंग इनसाइड, ये बात हो गई आपकी फिक्स। अब अगर हम बात करें ए और सी दोनों कहाँ बैठे, एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं, तो आमने सामने के लिए यहाँ पर आपको जो पोजीशन दिखाई दे रही है वो एक ही पोजीशन दिखाई दे रही जो कि ये है। उसी प्रकार यहाँ पर भी एक ही पोजीशन दिखाई दे रही है, यानी कि अगर ध्यान दीजिए हम बात करें ए की, यदि हम यहाँ पर ए की बात करें तो यहाँ पर अगर हम ए को बनाते हैं या फिर यहाँ पर हम ए को बनाते हैं, दो हमारे पास ऑप्शन है। तो यदि हम यहाँ पर ए को बनाते हैं तो हमें पता है कि ए का मुख कहाँ होगा, क्यू के समान दिशा में होगा, यानी कि ए कहाँ होगा, फेसिंग टुवर्ड द सेंटर होगा। और एक दो तीन तीसरे स्थान पर हमें जगह देखने को मिलनी चाहिए। जबकि अगर ए को हम यहाँ पे बैठाते तो ए का, ए का जो मुख है वो कहाँ होगा, केंद्र की ओर होगा। यदि इसको हम इस प्रकार से बनाते तो एक दो तीन तीसरे स्थान पर हमें जगह देखने को नहीं मिलती, इसलिए ए यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। ए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। इट मीन्स ए के सामने में कौन देखने को मिलेगा, ए के सामने में हमें देखने को मिलेगा यहाँ पर सी। और सी का मुख भी हमें पता है कहाँ है, केंद्र की ओर है। और सी के दाहिनी और तीसरे स्थान पर यदि हम बात करें तो कौन बैठा है, डी बैठा है, यानी कि ये वाली आपकी कंडीशन क्या हो गई, कैंसिल हो गई, ये वाला स्ट्रक्चर आपका कैंसिल हो गया, यहाँ पर स्ट्रक्चर नहीं बनाया जा सकता। हम बात करेंगे दूसरे पॉसिबल स्ट्रक्चर की, जहां पर हमारे पास ए और सी के लिए एक ही स्थान खाली है। तो यदि ए को हम यहाँ पे बैठाते हैं और ए का मुख कहाँ है, क्यू के समान दिशा में, इट मीन्स ए कहाँ देखेगा, केंद्र के विपरीत दिशा में देखेगा। एक दो तीन यहाँ पर बैठ जाएगा कौन, एक दो तीन यहाँ पर बैठ जाएगा एस। और ए और सी अपोजिट एक दूसरे के क्या है, सामने बैठे हुए, तो यहाँ पर हो जाएगा सी। सी कहाँ देख रहा है, केंद्र की ओर देख रहा है। और मैंने कहा क्यू ए और आर एक ही दिशा में देख रहे हैं, इट मीन्स आर भी कहाँ देखेगा, अपोजिट टुवर्ड्स द सेंटर देखेगा। क्लियर। और सी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन बैठा था, तो सी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर डी बैठा था, यानी कि एक दो तीन यहाँ पर कौन देखने को मिल जाएगा, हमें डी मिल जाएगा। और बचे हुए व्यक्ति की यदि हम बात करें तो P Q R S A B C D, बचा हुआ व्यक्ति आपका हो गया बी। अब जो पहली जानकारी दी गई थी कि जो केंद्र की ओर व्यक्ति देख रहे हैं उनकी संख्या केंद्र के विपरीत देखने वाले व्यक्तियों की तुलना में अधिक है, तो केंद्र के विपरीत यहाँ पर हमें ऑलरेडी तीन व्यक्ति मिल चुके हैं। इट मीन्स कि अब जो बचे हुए व्यक्ति हैं सभी का मुख कहाँ हो जाएगा, केंद्र की ओर हो जाएगा। क्लियर। तो इस प्रकार से एक कंडीशन आपकी कैंसिल हो गई, दूसरी कंडीशन यहाँ पर आपकी बन करके तैयार है। अब आप किसी भी पूछे गए प्रश्न का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो बोला गया डी के संदर्भ में बी की स्थिति क्या है, तो डी की अगर हम बात करें तो डी के संदर्भ में या तो थर्ड टू द राइट हो जाएगा या तो फिफ्थ टू द लेफ्ट हो जाएगा, यानी कि दाईं ओर तीसरे स्थान पर, या तो अगर हम बात करें तो दाएं से तीसरा आपको पहले ही विकल्प में देखने को मिल रहा है, या तो बाएं से पांचवा अगर विकल्प होता तो हम उस विकल्प के साथ में जाते। तो विकल्पों का चयन भी यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। Six members M one, M two, M sorry five, ठीक है, six members M one, M two, M three, M four, M five and M six, यानी कि छह क्या है व्यक्ति हैं of a family are sitting in a row facing towards north, यानी कि सभी कहाँ देख रहे हैं, उत्तर की ओर देख रहे हैं। फिर से आपको एक लीनियर अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। बात करें अगर हम आगे की जानकारी की तो बोला जा रहा है M three, M three sits to the immediate right of M five, यानी कि एम फाइव के तत्काल दाहिनी ओर कौन बैठा है, M three. Clear, M three sits to the immediate right of M five and second to the left of M one, यानी कि एम थ्री जो है वो एम वन के सेकंड टू द लेफ्ट में है, तो ये हो जाएगा आपका एम वन। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है M four is second to the right of M two. M four जो है वो एम टू के कहां है, सेकंड टू द राइट में है, तो यदि यहां पर एम टू है तो एक व्यक्ति छोड़ करके आपको एम फोर देखने को मिलेगा। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है M five is not sitting at the ends of the row, यानी कि एम फाइव किसी भी छोर पर नहीं है, तो एम के राइट में तो आपको बंदा दिख ही रहा है, इट मींस एम के लेफ्ट में भी एटलीस्ट एक बंदा तो डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। कुल व्यक्तियों की संख्या की अगर हम बात करें तो कितने थे, छह, एक, दो, तीन, चार, पांच बनकर के तैयार है। अब यदि हमें एम टू और एम फोर को यहाँ पर बिठाना है, इट मीन्स एम टू के लिए एक ही स्थान बचेगा ये वाला, और एक व्यक्ति को छोड़ करके यहाँ पर मिल जाएगा आपको एम फोर, और बचे हुए व्यक्ति की हम बात करें तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको एम सिक्स, यानी कि आपका स्ट्रक्चर बन करके तैयार है। क्लियर। बात करें अगर हम यहाँ पर पूछे गए प्रश्न की तो बोला जा रहा है who are sitting at the ends of the row, तो एक तो आपका एम सिक्स हो जाएगा और एक हो जाएगा आपका एम फोर, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है। तो अप्रोच आपको यही रखना है, प्रैक्टिस आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस की कर लेनी है। इंफॉर्मेशन की हम बात करें तो अगर फिक्स नहीं होता तो किस प्रकार से उसे नोट डाउन करके लिखना है, जिससे कि हमें बार बार पैराग्राफ पढ़ने की जरूरत ना पड़े, और साथ ही साथ दोनों भाषाओं में लैंग्वेज पर बेहतर कमांड। तो इन बातों पर आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है जब हम बात कर रहे होते हैं सिटिंग अरेंजमेंट या फिर पजल पर बेस्ड क्वेश्चंस की। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। Six friends P Q R S T and U are sitting around a circular table facing the center of the table. Clear. आगे की यदि मैं बात करूं तो यानी कि छह यहाँ पर व्यक्ति हैं, तो हम क्या करेंगे इस प्रकार से दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना लेंगे, यानी कि ये हो गए दो, ये हो गए चार, ये हो गए छह। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है P is second to the right of S, यानी कि P कहां बैठा है, S के दाईं ओर दूसरे स्थान पर, तो यदि S को हम यहां बैठाते हैं तो P यहां हो जाएगा, S को यहां बैठाते हैं तो P यहां हो जाएगा। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है Q is sitting to the immediate left of T। Q कहां बैठा है, T के इमीडिएट लेफ्ट में, तो इसको हम इस प्रकार से यहां पर नोट डाउन करके लिख लेते हैं। आगे की यदि मैं बात करूं, देखो अब Q T का इमीडिएट पड़ोसी, तो इसको अगर आप फिक्स करते हैं तो दो पॉसिबल स्ट्रक्चर है, तो एक में Q को आप यहाँ रख सकते थे, T को यहाँ रख सकते थे, एक में Q को आप यहाँ रख सकते थे और T को यहाँ रख सकते थे, तो इस पे भी आप यहाँ पर बना के देख सकते थे। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है P is sitting between R and U। अब P जो है वो R और U के मध्य बैठा है, तो यानी कि एक में R हो सकता है, एक में U हो सकता है, लेकिन ये वाली कंडीशन आपकी क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। क्यों? क्योंकि P R और U के मध्य यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है।
आगे की अगर हम जानकारी यहाँ पर देखें तो बोला जा रहा है S is sitting to the immediate left of R, और एस कहाँ है, आर के इमीडिएट लेफ्ट में, मतलब कि आर यहाँ पर हो जाएगा और यू आपका यहाँ पर हो जाएगा। इस प्रकार से अरेंजमेंट आपका बन करके क्या है, तैयार है। बात करें यदि हम पूछे गए प्रश्न की तो पूछा जा रहा है who is sitting between P and S, तो पी और एस के बीच में कौन बैठा है, तो पी और एस के बीच में यहाँ पर आपका आर बैठा हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए एसएससी जीडी 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो five friends P Q R S and T are sitting in a row facing south. इस बार सभी व्यक्तियों का मुख कहाँ है, साउथ की ओर है। तो अगर हम बात करें सिटिंग अरेंजमेंट की बेसिक्स की, तो जब सभी व्यक्तियों का मुख केंद्र की ओर होता है, जब हम बात कर रहे होते हैं सर्कुलर अरेंजमेंट की, और सभी व्यक्तियों का मुख केंद्र के विपरीत दिशा यानी कि बाहर की ओर होता है, तो यदि हमने क्या किया, केंद्र के बाहर की ओर सभी व्यक्तियों का मुख हमें इंफॉर्मेशन में देखने को मिल रहा है और उसे हमने केंद्र की ओर मुख किए हुए व्यक्तियों के रूप में अरेंजमेंट बना लिया है, तो वहां पर भी हमारे प्रश्नों का उत्तर समान आएगा। केवल और केवल आपके जो अल्फाबेटिकल वे में एलिमेंट्स अरेंज किए जाते हैं वहां पर आपके प्रश्नों के उत्तर वेरी करते हैं, तो उसको भी कैसे बनाया जा सकता है इसके ऊपर चर्चा हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट्स में करेंगे जब हम लोग मेंस की क्लासेस ले रहे होंगे। ठीक है, इसी प्रकार जब हम लीनियर अरेंजमेंट की बात करते हैं तो यदि सभी व्यक्तियों का मुख साउथ डायरेक्शन में दिया है और यदि उसे आप नॉर्थ डायरेक्शन में करके सॉल्व कर लेते हैं तो भी आपके सभी प्रश्नों के उत्तर सेम आने वाले, वहां पे भी आपको कोई परिवर्तन होता हुआ दिखाई नहीं देगा। परिवर्तन केवल और केवल आपको देखने को मिलता है जब हम क्या करते हैं, अरेंजमेंट में अल्फाबेटिकल ऑर्डर में व्यक्तियों को व्यवस्थित करते हैं तो, तो उसका उत्तर भी हम दे सकते हैं डायरेक्टली। तो इसके ऊपर चर्चा हम लोग करेंगे कहां पर, जब मेंस की क्लासेस करेंगे। अभी फिलहाल हम इस क्वेश्चन को साउथ डायरेक्शन में ही क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो अगर हम बात करें प्रश्न की तो बोला जा रहा है Q is sitting in the centre, व्यक्ति पांच है और क्यू कहां बैठा है आपका, सेंटर में बैठा है। तो ये हो जाएगा आपका क्यू, यानी कि दो व्यक्ति इसके दाहिनी ओर हो जाएंगे और ये दो व्यक्ति कहां हो जाएंगे, इसके बाईं ओर हो जाएंगे। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है P sitting at the west end. P की अगर हम बात करें तो वो कहां है, पश्चिम छोर पर है। T and R are sitting on the one side of Q. T और आर की अगर हम बात करें तो वो एक ही तरफ बैठे हैं, क्योंकि इट मीन्स यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर टी और आर में से एक व्यक्ति हो सकता है, यहाँ पर टी और आर में से एक व्यक्ति देखने को मिल सकता है। क्लियर। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है two person are sitting between P and R. तो पी और आर के बीच में यदि दो व्यक्ति हैं तो एक व्यक्ति दो व्यक्ति, इट मींस आर यहाँ पर फिक्स हो जाएगा, टी यहाँ पर फिक्स हो जाएगा, और यदि हम बचे हुए व्यक्ति की बात करें तो वो हो जाएगा एस। इस प्रकार से आपका अरेंजमेंट बन करके क्या है, तैयार है। बात करें अगर हम पूछे गए प्रश्न की तो पूछा जा रहा है who is sitting between Q and P. तो क्यू और पी के बीच में आप देख सकते हैं कौन बैठा हुआ दिखाई दे रहा है, एस, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए चर्चा करेंगे पजल पर बेस्ड कुछ प्रश्नों की। तो पजल में बेसिकली क्या होता है कि आपके यहाँ पर वेरिएबल्स ज्यादा होते हैं, ज्यादा वेरिएबल्स पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो अगर हम बात करें पहले प्रश्न की तो बोला जा रहा है फाइव गर्ल्स। अब ये भी आपके यहाँ पर ज्यादातर जो आपने क्वेश्चन देखे वो सभी आपके किसी ना किसी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है। ये भी आपके एनटीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। बात करें हम प्रश्न की तो बोला जा रहा है five girls Priya, Usha, Riya, Shreya and Tina wrote a novel. और मैंने कहा अगर आपको भाषा पर कमांड नहीं है तो मैं चाहूंगा कि आप पहले क्या करिए, वीडियो को पॉज करिए और इस क्वेश्चन को आप समझने का प्रयास करिए और बना करके देखिए कि आपको यहाँ पर प्रश्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है या फिर आपको कठिनाई आ रही है। तो कठिनाई आ रही तो क्यों आ रही, इसके ऊपर भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें the one who wrote first gave it to Riya, यानी कि ये पांच क्या हैं, लड़कियां हैं, Priya, Usha, Riya, Shreya and Tina wrote a novel. ये पांचों क्या करती हैं, एक नॉवेल लिखती हैं। The one who wrote first, जिसने सबसे पहले लिखा, तो यहाँ पर एक नॉवेल की बात करी जा रही है। तो अगर हम बात करें the one who wrote first gave it to Riya, यानी कि जो सबसे पहले लिखती है वो क्या करती है, रिया को देती है, ताकि रिया भी नॉवेल को क्या कर सके, लिख सके। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर पांच अरेंजमेंट्स की तो एक दो तीन चार पांच, और जिसने सबसे पहले लिखा उसने किसको दिया, रिया को दिया, यानी कि रिया क्या करेगी, सेकंड नंबर पे नॉवेल लिखेगी। क्लियर। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है the one who wrote last took it from Priya, जिसने लास्ट में नॉवेल लिखा उसने किससे नॉवेल लिया था, प्रिया से लिया था, यानी कि प्रिया क्या हो जाएगी, सेकंड लास्ट हो जाएगी। Tina was not the first और द लास्ट, टीना ना तो फर्स्ट थी ना तो लास्ट थी, यानी कि टीना कहाँ आ जाएगी, मिड में आ जाएगी। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है there were two writers in between Usha and Priya, Usha और प्रिया के बीच में दो राइटर्स थे, इट मींस यहां पर हो जाएगी आपकी कौन, उषा, और बची हुई अगर हम बात करें तो यहां पर हो जाएगी आपकी श्रेया। क्लियर। तो इस प्रकार से आपका ये अरेंजमेंट भी बन करके तैयार है। बात करें यदि हम प्रश्न की तो पूछा जा रहा है who was the last write the novel, अंतिम में नॉवेल किसने लिखा, तो अंतिम में नॉवेल लिखा किसने, श्रेया ने, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है three friends A B and C work in an office in IT, HR and banking department, A work in the banking department. अब ध्यान दीजिए कितने हैं, तीन, ए बी सी, व्यक्ति कितने हैं, तीन। एक आईटी डिपार्टमेंट कितना है यहाँ पर, तीन, यानी कि एक डिपार्टमेंट हो गया आपका आईटी, एक हो गया यहाँ पर आपका एचआर और एक डिपार्टमेंट हो गया आपका बैंकिंग। क्लियर।
अब अगर हम बात करें यहाँ पर A works in the banking department and works for eight hour. A की अगर हम बात करें तो बैंकिंग डिपार्टमेंट में काम करता है, कितने घंटे काम करता है? एट घंटे, यानी कि आठ घंटे काम करता है, एट आवर्स। आगे की अगर हम बात करें but the one who works in the HR department works only five hour, जो आईटी डिपार्टमेंट में काम करता है वो केवल और केवल पांच घंटे ही काम करता है। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है B is lazy and does not like to work the entire day. B क्या है, एक आलसी व्यक्ति है और वो पूरे दिन काम करना पसंद नहीं करता है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है B has maths background but is not the part of banking department. अब बी का जो बैकग्राउंड है वो मैथमेटिक्स रहा है और वो बैंकिंग डिपार्टमेंट का पार्ट नहीं है। इट मींस अगर हम बात करें तो वो एचआर भी हो सकता है, क्योंकि बैकग्राउंड आपके प्रोफेशन को डिसाइड नहीं करता। अगर हम बात करें यूपीएससी की तो यूपीएससी में आप देख सकते हैं कि बीटेक वाले बंदे भी क्या कर रहे हैं, यूपीएससी क्रैक कर रहे हैं, ठीक है। जबकि ऐसा माना जाता है, ऐसी एक अवधारणा है कि जो आर्ट्स बैकग्राउंड का बच्चा होता है वो पीएससी या फिर यूपीएससी की तैयारी करता है। तो बैकग्राउंड आपके प्रोफेशन को कहीं से भी फिक्स या डिसाइड नहीं करता है। क्लियर? तो अगर हम बात करें यहाँ पर दी गई जानकारी के हिसाब से कि उसका बैकग्राउंड मैथ्स है और वो एक आलसी व्यक्ति है, तो ये कहीं से डिसाइड नहीं करता है कि वो एचआर डिपार्टमेंट में होगा या आईटी डिपार्टमेंट में होगा। क्लियर? और बैंक डिपार्टमेंट का पार्ट नहीं, ये पहले आपको बोला जा चुका है। तो पूछ रहा है who works in HR department, तो एचआर डिपार्टमेंट की अगर हम बात करें तो या तो बी करेगा या तो सी करेगा, यहाँ पर हम इसे फिक्स नहीं कर सकते और इसीलिए मैंने कहा कि विकल्पों का चयन भी हमें बहुत ही सावधानी से करना है। क्लियर? बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन यहाँ पर जो आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है वो दोनों ही भाषाओं में देखने को मिल रही है। इंग्लिश वाले मैं चाहूंगा कि स्क्रीनशॉट ले लें और इस बार हम प्रश्न को हिंदी में हल कर लेते हैं, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इंग्लिश में ही सॉल्व कराए हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि मैं आपको यहाँ पर दोनों ही भाषाओं में प्रश्नों को समझाता हुआ चल रहा हूँ, साथ ही साथ आपके दोनों ही भाषाओं में यहाँ पर प्रश्नों के विकल्प भी मौजूद हैं, यानी कि आप चाहें तो हिंदी वाले प्रश्न को भी यहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर के देख सकते हैं, बाकी के प्रश्नों को जो हम लोगों ने इंग्लिश में यहाँ पर सॉल्व किए। तो इस प्रश्न का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस प्रश्न को हम लोग हिंदी में हल करेंगे। इस प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है विभिन्न रंगों के सात बॉक्स, नीले, लाल, काले, नारंगी, हरे, पीले और गुलाबी, ठीक है, एक के ऊपर एक रखे गए हैं। कलर्स की हम बात करें तो कलर्स को लेकर के यहाँ पर आपके क्या है, सात रंग के बॉक्स हैं, ठीक है। आगे की अगर हम जानकारी की बात करें, चलो इंग्लिश में ही कर लेते हैं, ठीक है, इंग्लिश में करिए, हिंदी में करिए, बात वही है, मैंने कहा दोनों ही भाषाओं पर आपकी क्या होनी चाहिए, बेहतर कमांड होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें यहाँ पर पहली जो जानकारी की आपको यहाँ पर दी गई वो बोला गया है pink box is three boxes above blue. अब इसका कहने का तात्पर्य क्या है ये समझिए।
जो पिंक बॉक्स है वो ब्लू बॉक्स के तीन बॉक्सेस ऊपर है, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा पिंक, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा आपका पिंक बॉक्स। और इस स्टेटमेंट को आप बिल्कुल नोट डाउन करके लिख लीजिए, क्योंकि इस प्रकार के जब आपको स्टेटमेंट देखने को मिलते हैं तो कई बार आप यहाँ पर गलती करते हैं, यानी कि आप इस प्रकार से इसको बना लेते हैं। और साथ ही साथ एक और क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिला था, there is a gap of two floors. तो जब गैप की बात करेंगे, यानी कि यहाँ पर जब टू फ्लोर्स के गैप की बात करेंगे, मान लेते हैं ये ए है, ये तो बी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बी हो जाएगा। लेकिन जब हम बोलेंगे B is two boxes above A, तो यानी कि बी का स्थान फिर आपका यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये दोनों ही सेंटेंसेस को आप लोग क्या करेंगे, नोट डाउन करके लिख लेंगे। क्लियर? तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर pink box is three boxes above blue box, clear? तो आपको गलती नहीं करना है। बात करेंगे अगले दिए गए स्टेटमेंट की। तो बोला जा रहा है green box is placed at the top most position, यानी कि अगर हम बात करें हरे बॉक्स की तो वो सबसे ऊपर रखा गया बॉक्स है। इट मीन्स हरे बॉक्स के नीचे की अगर हम बात करें तो एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, यानी कि छह बॉक्स हो जाएंगे आपके ग्रीन बॉक्स के नीचे। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो green box is placed at the top most position के बाद यहां पर बोला जा रहा है yellow box is just above pink box. जो येलो बॉक्स है वो कहां है, पिंक बॉक्स के जस्ट ऊपर है, तो ये हो जाएगा आपका कौन सा, येलो बॉक्स। आगे की अगर मैं जानकारी की बात करूं तो यहां पर आप देख सकते हैं दो और तीन कितने हो गए, पांच बॉक्स हो गए। अब इसके नीचे अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको छह बॉक्सेस देखने को मिल रहे हैं, यानी कि दो तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। कैसे दो तरीके से अरेंज कर सकते हैं, तो एक दो तीन चार पांच, एक बॉक्स अगर हम छोड़ दें तो छह, और सबसे ऊपर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको ग्रीन बॉक्स देखने को मिलेगा। और दूसरे की यदि मैं बात करूं यहाँ पर तो हम इस तरीके से बना सकते थे, ये हो जाएगा आपका येलो बॉक्स, फिर ये हो जाएगा आपका पिंक बॉक्स, फिर अगर हम बात करें तो दो बॉक्सेस को छोड़ दें तो ये हो जाएगा आपका ब्लू बॉक्स। क्लियर? तो दो तरीके से यहाँ पर आपके अरेंजमेंट्स बन सकते हैं। बात करें अगर हम आगे की जानकारी की तो बोला जा रहा है red box is just below black box, यानी कि हम बात करें रेड और ब्लैक की तो दो कॉन्जिक्यूटिव हमें पोजीशन चाहिए और दोनों में हमें एक ही स्थान ऐसा दिखाई दे रहा है जहां पे दो कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस बनाई जा सकती हैं। तो अगर हम बात करें रेड बॉक्स की तो ब्लैक वाले के जस्ट नीचे है, तो यहाँ पर हो जाएगा ब्लैक, यहाँ पर हो जाएगा आपका रेड, यहाँ पर हो जाएगा आपका ब्लैक और यहाँ पर हो जाएगा आपका रेड। लेकिन दोनों में से एक ही अरेंजमेंट हमारा सही होगा और एक क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो कैसे कैंसिल होगा, तो अगर हम बात करें there is only one box between red and orange box, यानी कि रेड और ऑरेंज की बात करें तो केवल एक बॉक्स है जो कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, बॉटम मोस्ट बॉक्स हो जाएगा, जबकि रेड और ऑरेंज के बीच में एक बॉक्स के लिए यहाँ पर स्थान खाली नहीं है, इसलिए ये वाली पॉसिबिलिटी हो जाएगी कैंसिल। आपका अरेंजमेंट बन करके क्या है, तैयार है। बात करें यदि हम पूछे गए प्रश्न की तो पूछा जा रहा है how many boxes are there between yellow box and red box, यानी कि येलो और रेड के बीच में कितने बॉक्सेस हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं येलो और रेड के बीच में आपको दो बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं। तो उत्तर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्लियर?
तो प्रश्न कैसा भी हो, सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड हो, पजल पर बेस्ड हो, कितने भी वेरिएबल्स पर बेस्ड हो, आपको केवल और केवल क्या करना है, सेम अप्रोच को फॉलो करना है, स्ट्रक्चर बनाना है, पॉसिबल स्ट्रक्चर्स को भी आपको बनाते हुए चलना है और जो फिक्स नहीं हो रहा उसे क्या करना है, as an information note down करते हुए चलना है। इस प्रकार से आप इन टॉपिक्स से संबंधित जो भी आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं आसानी से उनको बना सकते हैं बिना किसी कठिनाई के। क्लियर? तो इसी प्रकार हम लोग यहाँ पर आगामी सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you.